लोग आईज देखिए मैं आपको आज अदिवेशन कराऊंगी जो मैप के अनुसार कब और कहां हुआ कांग्रेश अदिवेशन 1885 से 1947 इसमें देख लिजे आप मैप के धुरू तो देखिए 1919 में अमरीचर में हुआ और 1903 में लाहोर में 1909 में भी लाहोर में 1929 में लाहोर में 1913 और 1931 कराचीर में और देखिए दिल्ली में 1918 में हुआ 1923 में 1932 में देखो दिल्ली में कहा हुआ 1918 में और 1923 में 1932 में एहमदाबाद में कब हुआ 1902 में और 1921 में हरीपुरा में 1938 में हरीपुरा और सूरत 1907 में पुना में देखे 1885 में और बैल गाउं 1924 में और बंबई में देखो कब कब हुआ 1885 में हुआ जो पहला अधिवेशन था फिर हुआ 1889 में फिर हुआ 1904 में गुबंबई में 1915 में 1918 में 1934 में ठीक है यह आपके सारे बंबई में कितने हुए एक दो तीन चार पांच है कितने दिवेशन हुए बंबई में छे हुए 1985, 1989, 1904, 1885, 1889, 1904, 1915, 1908, 1934 ठीक है अगले देखिए पूना में देखिए पूना में 1995 में हुआ और बेल गाओं में 1924 में जिसके अध्यक्स्ता किसे ने कीती मात्मा गांधी ने कीती अब देखिए मदरास में मदरास में कितने हुए एक दो तीन चार पांच है साथ में मंदरास में कितने अधिवेशन हुए साथ हुए देखिए पहला हुआ 1887 में मंदरास में 1887 में फिर 1894 फिर 1898 फिर 1903 में फिर 1908 में फिर 1914 में फिर 1927 में काकी नाड़ा में एक हुआ सिर्थ और ये हुआ 1923 में 1923 में फिर 1923 में हुआ था ये रहा ये हुआ था आपका दिल्ली में 1923 में भी हुआ और यहां भी हुआ काकी नाड़ा में भी हुआ और यहां भी हुआ आपका दिल्ली में ठीक है 1923 में अब देखो कलकत्ता में कितने अदिवेशन हुए एक, दो, तीन, चार, पान, छे, साथ, आट, नो, दस सबसे जाध साइध हैं कलकत्ता में अदिवेशन हुआ तो सबसे पहले मतलक इसमें 1886 में हुआ फिर 1890 में हुआ पलकत्त में फिर 1896 में हुआ, 1901 में हुआ, 1906 में हुआ, 1911 में हुआ, 1917 में हुआ, 1920 में हुआ, 1928 में हुआ, 1933 में हुआ, तो याद रख लिए 6 सी, फिर 4 जोड़ा, तो 90, फिर इसमें 6 जोड़ा, तो 96, फिर इसमें कितना जोड़ा, 96, और 4 एक 5 जोड़ा, एक 8 में फिर 5 जोड़ा, फिर इसमें 5 जोड़ा, और फिर इसमें 11 में कितना जोड़ा, 7 6 जोड़ा और 6 में फिर 4 जोड़ा पिर 4 इसमें 8 और फिर इसमें कितना गए 5 तो याद रखे 6 में कलकत्ता में 6 सी में हुआ 69 में हुआ 1901 में 1906 में 1911 में यहां से 1901 के बाद फिर 5 का गया फुर्ता चलागा देखे एक में पांच जोड़ा तो 6 होगे, 6 में 5 जोड़ा तो 11 होगे और 11 में 6 जोड़ा, तो 17 होगे, 17 में 5 जोड़ा 17 और 17 में कितना, 17 में 3 जोड़ा 20 होगे और 20 में 8 जोड़ा 28, 28 में 5 जोड़ा कितना होगे 33 होगे तो आपके कलकत्ता में कुण कुण से 1886, 1890, 1896, 1911, 1917, 1920, 1928, 1923, ठीक है? यह कलकत्ता में हो गया आपके, अब देखिए, हो जाएए यहाँ पर कोहाटी में 1926 में हुआ और गया में 1922 में हुआ ठीक है? और अब देखिए, बांकी पुरा में 1912 में और बनारस में 1905 में अधिवेशन हुआ, कांग्रेस अधिवेशन और 1940 में रामगड में, नागपूर में 1991 और 1920 में, अमरावती में 1887, लखनव में तीन हुए, कौन-कौन से 1899 और 1916 और 1936, मेरट में एक ही हुआ जो हुआ उन्निस में 1946 में, ठीक है, लाबाद में दो हुए, अठारा सो बांड में और 1902 में, 1910 में, तिरपूरी में यह की हुआ, फेजपूर में 1937 में, और पूना में 1905 में, ठीक है, यह हो गया आपके, अब देख लिजी, इसके अधिक्स कोन-कोन थे, यह भी देख लिजी आ, यह अधिक्स कोन से अधिवेशन के, कोन अधिक्स थे, देखे, पहला अधिवेशन कब हुआ, अठारा सो बिचसी में हुआ, और जो बंबई में हुआ, इसके अधिक्स वयोम, वयोम सचंद्र बनर जी थे, और इसके परती निदी कितने थे, बाहतर परती निदियों ने भाग अब देखे ये दूसरा दिवेशन आपका देखे दूसरा दिवेशन अठारा से छेसी में हुआ था जो आपका कलकत्ता में हुआ और यह आपका दादा नारोजी ने किया था जो फार्शी थे ये हिंदू थे ये देख्जो थे हिंदू थे और जो ये दादा भाई नारोजी यह फार्शी थे अग्ला धिवेशन देखे यह 1886 में हुआ ता जो मदरास में हुआ बद्रु दीन तैयर जी थे और यह पर्थम मुशलिम अध्यक्स थे कुन थे पर्थम मुशलिम अध्यक्स थे चोथा अधिवेशन अठारा सो अठासी में इलाबाद में हुआ जिसके अध्यक्स जोर्ज यूल थे जो यूरोपियन पर्थम यूरोपियन या अंग्रेज अध्यक्स थे पाँचवा अधिवेशन अठारा सो नावासी में हुआ जो बंबई में हुआ और इसके अध्यक्स सर वीलियम वेडर वर्ण थे छोठा अत्हा अधिवेशन देखे कब हुआ 1890 में हुआ और यह आपका कौलकत्ता में हुआ और इसके अधियक्स सरफिरोज सहार में इता थे सातवा देखे Сातवा अधिवेशन 1819 में नागपूर में हुआ और इसके अधियक्स पी आनंद चार नु थे आठवा अधिवेशन अठारासो बानवे में हुआ और ये इलाबाद में हुआ और इसके अधिवेशन वयोम सचन्दरबनर जी थे तो ये दो बार बन चुके, पहले और आथी, अठारा सो गान में, अठारा सो पिचासी में, वयोम सो चंद्र बनरजी, अब नौगा अधिवेशन, अठारा सो तिरान में हुआ, जो लाहर में हुआ, और इसके अध्यक्स दादा भाई नारो, नो राजी, नो राजी थे, अगल इसी अध्यवेशन में पहली बार वन्दे मात्रम गाया गया था इसी अधिवेशन में पहली बार वत्ने मात्रम भाया गया था और उसके अध्यक्स रहिम तुल्ला सयाने थे देखे तेरवा अधिवेशन 1897 में अम्रावती सी संकर नारायन नायार थे तेरवा अधिवेशन के अध्यक्स कों थे सीज संकर नारायन थे और जो यह दिवेशन का हुआ था यह हुआ था 1977 में अमरावती में अब देखें चोड़वा अठारा सो अठाण में हुआ था और ये इसके अध्यक्स थे आनन महंदास पंद्रवा अठारा सो निम्यान में जो लखनाव में हुआ था और इसके अध्यक्स रमेश चंद्र दत जी थे सोड़वा अध्यवेशन उन्निस सो में लाहोर में हुआ और इसके अध्यक्स एन जी चंद्रा वर कर थे सत्रवा उन्निस सो एक कलकत्ता दिन इंदूल जी सत्रवा जो अध्यवेशन हुआ था उन्निस सो एक में कलकत्ता में हुआ और इनके अध्यक्स दिन सा इंदूल जी वाचा थे अठारवा अध्यवेशन उन्निस सो दो में एंधाबाद में हुआ और इसके अध्यक्स सुरेंद्रनात बनर जी थे उन्निसवा अध्यवेशन उन्निस सो तीन में मदरास में हुआ और इसके अध्यक्स लाल मोवन घोश थे 20 वा अधिवेशन 1904 में वंबई में हुआ और इसके अदिवेशन 1905 में वनारस में हुआ उसके अदिवेशन 1906 में कलकत्ता में हुआ उसके अदियक्स दादा भाई नरोजी थे पहली बार सवराज सब्द का परियोग इसी अधिवेशन में किया गया। अगला को अगला देखें तेईसवा अधिवेशन 1907 में सूरत में हुआ और इसके अध्यक टाक्टर रास बिहारी गोश्टे कांग्रेश का पर्थम विभाजन 1907 में हुआ था। चुबिसवा अधिवेशन 1908 में मदरास में हुआ था और इसके अध्यक डाक्टर रास बिहारी गोश्टे कांग्रेश सन्विधान का निर्मान हुआ थीक। पच्चिसवा अधिवेशन 1909 में लाहोर में हुआ और इसके अध्यक पंडित मदन मोवन मालिवेजी थे। चुबिसवा अधिवेशन 1910 में इलाबाद में हुआ और इसके अध्यक वीलियम वैडर बर्म थे। 27 अधिवेशन 1911 में पलकत्ता में हुआ और इसके अध्यक पंडित वीशन नारान थे। और पहली बार जन गनमन गाया गया। 27 अधिवेशन में पहली बार जन गनमन गाया गया। 28 अध्यक वा 1912 में बाकिपूर में हुआ और इसके अध्यक आर एन महाधोल कर थे। अगला कोईशन देखिए 29 अधिवेशन 1913 में कराची में हुआ और इसके अध्यक्स नवाब सेयद मुहम्मद बहादूर थे 30 अधिवेशन 1914 में पंद्रास में हुआ और इसके अध्यक्स भुपेंदर नात बसु थे 31 अधिवेशन 1915 में बंबई में हुआ और इसके अध्यक्स सर सतेयंदर परसन लाई वैलिंटन सीनहा ने भाग लिया 32 अधिवेशन 1916 में लखनव में हुआ और इसके अध्यक्स अंभी का चंडर मंजूमदार मुस्लिम लिंग से समझोता और इसमें क्या हुआ मुस्लिम लिंग से समझोता हुआ 1916 में और देखिए 33 अधिवेशन 1917 में कलकत्ता में हुआ और इसके अध्यक्स सरी मती एनी बेसेंट जो पर्थम महिला अध्यक्स कांग्रेश का दूसरा विभाजन हुआ था पर्थम महिला बनी थी और कांग्रेश का दूसरा विभाजन हुआ था अगना कोईशन देखिए पर्थम महिला अध्यक्स बनी थी यह देखिए 33 अच्छा विशेश अधिकार 1918 बंबई में हुआ और यह हसन इमाम इमाम इसके अध्यक्स बने और कांग्रेश का दूसरा विभाजन 34 वा 1918 दिल्ली में हुआ और इसके अध्यक्स पंडित मोहन मालवे जी थे 35 अधिवेशन 1919 में अमरिज सर में हुआ और इसके अध्यक्स पंडित मोती नान नहरू थे विसेश अधिकार तो इसका उनिस सो बीस कलकत्ता में हुआ और इसके अध्यक्स लाला लाजपत्राई ऐसा योग परस्ताव पास किया अगला च्छतिसवा अधिवेशन च्छतिसवा अधिवेशन उनिस सो बीस में नागपूर में हुआ और इसके अध्यक्स सीवी, सीवी रागवा चारियर थे और कांग्रेस सन्विधान में परिवर्तन हुआ 37 वा अधिवेशन 1921 में एहम्दाबाद में हुआ और इसके अध्यक्स हकीम अजमल खा थे 38 वा अधिवेशन 1922 गया में हुआ और इसके अध्यक्स देश बंदू चितरंजन दास जी थे 49 वा अधिवेशन 1923 में काकी नाड़ा में हुआ और इसके अध्यक्स मोलाना मुहम्मद अली थे विसेश अधिकार 1923 में दिल्ली अबुल कलाम आजाद सबसे युवा अध्यक्स रही 40 वा अधिवेशन 1924 में बेलगाम में हुआ और इसके अध्यक्स महत्मा गांदी थी 41 वा अधिवेशन 1925 में कानपूर में हुआ और इसके अध्यक्स सिरी मतिस रोज निनाइडू थी जो पर्थम भारत्य महिला अध्यक्स बनी थी 42 वा अधिवेशन 1926 में गुहाटी में हुआ और इसके अध्यक्स ऐस सिरी निवास आयगार थे सदेश्यु ही तु खादी वस्तर अनिवारिय था 43 वा 1927 में बदरास में हुआ और इसके अध्यक्स डाक्टर एम ए अनसारी पूरण सवादीन्टा की मांग इसी अधिवेशन में की गई थी 44 वा अधिवेशन 1928 में कलकता में हुआ और इसके अध्यक्स पंडित मोतिलाल नहरू थे 45 वा अधिवेशन 1929 में लाहोर में हुआ और इसके अध्यक्स पंडित जवारलाल नहरू और इसमें पूर्ण सवराज्य की मांग की गई 46 वा अधिवेशन 1941 में कराची में हुआ और इसके अध्यक्स सरदार वल्लब भाई पटेल थे उसमें मौलिक अधिकार की मांग की दे 47 वा अधिवेशन 1932 में दिल्ली में हुआ और इसके अध्यक्स अमरित रण छोड़ दास सेथ थे 48 वा अधिवेशन 1933 में कनकत्ता में हुआ और इसके अध्यक्स सरी मतीन नेली थी 49 वा अधिवेशन 1934 में बंबई में हुआ और इसके अध्यक्स डाक्टर राजेंदर परसाध जी थे पचासवा अधिवेशन 1936 में लखनव में हुआ और इसके अध्यक्स पंडी जवार लान नहरू थे इक्यावनवा अधिवेशन 1937 में फेजापूर में हुआ और इसके अध्यक्स पंडी जवार लान नहरू थे और इसमें गाउं में आयोजित पर्थम अधिवेशन हुआ था गाउं में हुआ था ये पर्थम अधिवेशन 52 अधिवेशन 1938 में हरीपूरा गुजरात में हुआ और इसके अध्यक सुभाज चंद्रबोश जी थे 53 वा अधिवेशन 1949 में तिरपुरी में हुआ और इसके अध्यक्त सुभाज चंद्रबोश जी थे 54 वा अधिवेशन 1940 में अरामगड में हुआ और इसके अध्यक्त कलाम आजाद थे 55 वा अधिवेशन 1946 में मेरट में हुआ और इसके अध्यक्त आचारिय जेवी आजादी करपलानी थे और इसमें आजादी के समय अध्यक्त बने ये आजादी कोण बने के आचारिय जेवी करपलानी आजादी के समय अध्यक्त बने 56 अधिवेशन 1948 में जहपूर में हुआ और इसके अध्यक्स बीपटावी सीता रमय्या जी थे 57 अधिवेशन 1950 में नासिक में हुआ और इसके अध्यक्स पुर्षो तमधास टंडन जी थे नोर डाक्टर राजंदर करशाद 1947 इस्वी में दिल्ली में हुई विशेश अधिवेशन के अध्यक्स थी तो विशेश अधिवेशन सोरी जो मैं आपको ये बार-बार अधिकार बुलना न यह आपका अधिवेशन है विशेश अधिवेशन ठीक है